स्वागत है आप सभी का Percentage के पार्ट 3 के वीडियो में। जैसा कि आप सभी को पता है, Percentage का पार्ट 1 और पार्ट 2 का वीडियो हमारे YouTube channel study with tiwari ji पर अपलोड किया जा चुका है। यदि आप सभी ने उन दो वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर पार्ट 1 और पार्ट 2 का वीडियो देख लें, उसके बाद पार्ट 3 का वीडियो देखें। शुरुआत करेंगे आज अपनी टेबल से। तो आज हम बात करेंगे one by ten, one by eleven, one by twelve और वन बाई थर्टीन टेबल के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, इससे पहले हमने शुरुआत की थी 100% की वैल्यू बताया था हमने क्या होता है, 1 होता है। इसी तरीके से हमने और बाकी सभी फ्रैक्शन को जनरेट किया था। उसके बाद हमने क्या बात किया था, वन बाई सेवन फैमिली की, वन बाई एट फैमिली की एंड वन बाई नाइन फैमिली की हमने बात की थी। तो ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण फ्रैक्शन है जो Percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके कठिन से कठिन सवालों को आसानी से हल किया जा सकता है। तो हम शुरुआत करेंगे आज अपना पार्ट 3 का वीडियो, जिसमें हम वन बाई टेन से शुरुआत करेंगे। वन बाई टेन क्या होता है, वन बाई टेन हमारा फ्रैक्शन है, इसे हम कन्वर्ट करेंगे Percentage में। तो हमने क्या बोला था, वन बाई टेन को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे और ये हमारा आ जाएगा 10%। उसके बाद हम बात करेंगे वन बाई इलेवन फैमिली की। सिर्फ आपको एक ही फ्रैक्शन वन बाई टेन में जो है ये 10% आपका आ चुका है, ये वन बाई टेन फैमिली का फ्रैक्शन था। उसके बाद हम बात करेंगे वन बाई इलेवन से, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। शुरुआत करेंगे वन बाई इलेवन से। जैसा कि आप सभी को पता है, वन बाई इलेवन को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, तो ये क्या हो जाएगा हमारा परसेंट, ये हो जाएगा nine point zero nine percent. उसके बाद हम बात करेंगे टू बाई इलेवन की। मल्टीप्लाई करेंगे हम टू बाई इलेवन को हंड्रेड से, तो हमारा क्या Percentage हो जाएगा, हमारी Percentage में वैल्यू हो जाएगी 18.18%। जैसा कि आप सभी को पता है, यहाँ पे वन बाई इलेवन है। अगर हम 2 को मल्टीप्लाई करते हैं 9.09 में, यहाँ पर अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, एटीन पॉइंट एटीन परसेंट आ जाएगी। उसके बाद हम बात करते हैं थ्री बाई इलेवन की। जैसे कि आप सभी को दिख रहा होगा, थ्री बाई इलेवन से अगर हम क्या करते हैं, थ्री बाई इलेवन को हम मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, तो क्या हो जाएगी हमारी वैल्यू, ये हो जाएगी twenty seven point twenty seven, twenty seven point two seven percent हो जाएगी। और ये कहाँ से जनरेट हुई है, तो यहाँ पर 3 है, तो हम प्राइमरी वैल्यू क्या है वन बाई इलेवन, इसमें हम क्या 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, 3 से मल्टीप्लाई कर दिया 9.09 में, तो हमारी वैल्यू क्या आ गई, twenty seven point two seven percent आ गई। और इन सभी वैल्यू को अगर हम एग्जामिनर क्या करता है, फ्रैक्शन में दे देता है। फ्रैक्शन में क्यों दे देगा, ऐसे जैसे यहाँ पे ये लिखा हुआ है तो इसके वैल्यू को क्या ऐसे दे सकता है वो eighteen is to टू बाई इलेवन परसेंट। तो ये हो गया। उसके बाद इधर देखेंगे तो इसकी वैल्यू क्या वो दे सकता है, इसकी वैल्यू वो दे देगा twenty seven is to three by eleven. ये वैल्यू आपकी ऐसी बढ़ती चली जाएगी। क्या किया गया है यहाँ पे, क्या था न, हाँ nine point one by eleven, ये थी आपकी प्राइमरी वैल्यू। अब जैसा कि आप सभी को पता है, अगर हम यहाँ पर इसके नॉमिनेटर में हम क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर टू बाई इलेवन हो जाएगा। उसके बाद थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, twenty seven is to three by eleven percent हो जाएगी। ऐसे ही हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है four by eleven. Four by eleven को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसे मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से। हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी हमारी three thirty six point three six percent. उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स इस टू, यहाँ पर हम किससे फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये हो जाएगा फोर बाई इलेवन परसेंट। ये वैल्यू ऐसी ही बढ़ती चली जाएगी। एक और हम ले, ले लेते हैं फ्रैक्शन फाइव बाई इलेवन का। तो फाइव बाई इलेवन को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, फाइव बाई इलेवन को हमें मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से। तो ये वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, ये वैल्यू हमारी हो जाएगी forty five point four five percent. उसके बाद हम आगे क्या बात करेंगे, तो इसे अगर हम लिखते हैं से ये हो जाएगा forty five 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 by eleven percent. तो ऐसी ये वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। अगर इस ऐसे हम बात करेंगे सिक्स बाई इलेवन की, सेवन बाई इलेवन की, तो हमारी वैल्यू आप देख सकते हैं नाइन के मल्टीपल, मल्टीपल में बढ़ती चली जा रही है। एटीन पॉइंट एटीन हो, एटीन पॉइंट वन एट हो गया, ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू सेवन हो गया, थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स हो गया, forty five point four five हो गया। ऐसी वैल्यू ये हो जाएगी सिक्स बाई इलेवन की क्या हो जाएगी, तो सिक्स बाई इलेवन को हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, हमारी वैल्यू हो जाएगी fifty four point five four percent. उसके बाद ये कैसे लिखा जाएगा, फिफ्टी फोर ये हो जाएगा सिक्स बाई इलेवन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप नोटिस करें तो यहाँ पर वन बाई इलेवन क्या था, यहाँ पे आ गया। उसके बाद two by eleven as it is यहाँ पर लिखता चला जा रहा है, three by eleven, three by eleven हो गया, फोर बाई इलेवन यहाँ पे क्या हो गया, फोर बाई इलेवन हो गया, और फाइव बाई इलेवन क्या हो गया, यहाँ पर फाइव बाई इलेवन। तो ऐसी ये वैल्यू बढ़ती चली जाएगी और ये तब कहाँ तक जाएगी, टेन बाई इलेवन तक। तो टेन बाई इलेवन की वैल्यू फ्रैक्शन तक दे सकता है, उसके आगे इसकी वैल्यू नहीं दी जाएगी। अब आगे हम बात करेंगे वन बाई फैमिली की बात यहाँ पर हो गई है, बहुत ही आसान तरीके से हमने आपको समझा दिया है। इसके बाद हम बात करेंगे वन बाई ट्वेल्व की। तो वन बाई ट्वेल्व की हम बात करेंगे, इसे अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं किससे, हंड्रेड से, तो हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, ये हो जाएगा हंड्रेड बाई ट्वेल्व। उसके बाद क्या हो जाएगा ये, अगर इसे हमें क्या लिखना है, इसके बाद इसको और हम सिंपल करते हैं, ठीक है, हो जाएगा फिफ्टी बाई सिक्स। इसके बाद क्या हो सकता है, इसे अगर हम फिफ्टी को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, थर्टी, ये वैल्यू हो जाएगी eight is to two by six percent. उसके बाद हम बात करेंगे ये वैल्यू क्या हो जाएगी, eight is to one by three percent. तो जैसा कि आप देख सकते हैं वन बाई ट्वेल्व की वैल्यू हमारी क्या आ गई, eight is to one by three percent आ चुकी है। तो अगर आपके पेपर में देता है, इसके बाद इसको ऐसे भी लिख सकते हैं eight point three three percent. तो अगर आपके पेपर में देता है यदि कोई वस्तु है उसके मूल्य में क्या हो रहा है, एट पॉइंट थ्री थ्री की क्या हो रही है, इंक्रीमेंट हो रही है, थ्री थ्री परसेंट की इंक्रीमेंट हो रही है। तो आपको घबराना नहीं है, सिंपल सा आपको स्टेप करना है क्या, वन, इसे हमें तुरंत चेंज करेंगे फ्रैक्शन में, जिसकी वैल्यू क्या होती है, वन बाई ट्वेल्व होती है। मीन्स होता क्या है यहाँ पर, ये जो है आपका इनिशियल है, और इसके बाद इसमें जब हम वन ऐड कर देंगे तो ये आपका फाइनल हो जाएगा। जो यहाँ पर वन लिखा हुआ है ये आपकी क्या है, इंक्रीमेंट है, ये आपकी क्या हुई, इंक्रीजमेंट हो गई है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व जो है ये इनिशियल है, उसके बाद हम ट्वेल्व में वन जोड़ देंगे तो ये आपकी क्या हो जाएगी, थर्टीन क्या हो जाएगा आपका फाइनल हो जाएगा। तो देखते हैं हम क्या यहाँ पर, अगर मान लीजिए एक एग्जांपल हम यहाँ पर लेते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, है मान लीजिए कोई वस्तु है उसका प्राइस क्या है, वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ है, और इसमें हो क्या रहा है, एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट की क्या हो रही है यहाँ पर वृद्धि होती है। तो आप उससे पूछा गया है तो वृद्धि के बाद इसका प्राइस क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसा कि हमने आपको बताया था एट पॉइंट थ्री थ्री की वैल्यू फ्रैक्शन में क्या होती है, वन बाई ट्वेल्व होती है। तो इसका मतलब क्या हो गया, मतलब कोई वस्तु का पहले दाम क्या था, बारह था, अब बढ़कर एक बढ़ गया है तो अब दाम क्या हो गया है, ये तेरह हो गया है। बारह की वैल्यू हमने आपको क्या बताई, एक सौ बीस रुपये है, तो तेरह की वैल्यू क्या हो जाएगी, दस से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़। इसी तरीके तो देखते हैं आप, देख लिया आपने कि कितना बढ़िया ये जो है फ्रैक्शन है। बहुत ही आसान तरीके से आप PERCENTAGE अगर दी हुई है वैल्यू उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके कितनी आसान तरीके से कोई भी सवाल अच्छे अच्छे से अच्छे सवालों को एक चुटकी बजाते हुए कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे अगले जो है फ्रैक्शन की। यहाँ पर लिखा हुआ है वन बाई ट्वेल्व हो गया। उसके बाद हम अगर बात करें वन बाई थ्री की, हमने आपको इसको पहले ही बता दिया था। वन बाई थ्री का क्या होता है, अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, हंड्रेड बाई थ्री, और इसकी वैल्यू क्या होती है thirty three is to one by three percent. और इसे हम कैसे लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं thirty three point three three, ये जो है ऐसी बढ़ती चली जाएगी। तो इसे हम यहाँ तक लिख देते हैं thirty three point three three percent. मतलब अगर पेपर में देता है यदि किसी व्यक्ति की आय क्या है, अ, में जो है thirty three point three three percent की वृद्धि हो रही है, तो मीन्स इसका मतलब क्या हो गया, उसकी वैल्यू पहले तीन थी, अब उस, अ, मतलब उसका जो, अ, सैलरी थी वो तीन थी, अब बढ़कर क्या हो गई है, चार हो गई है। इसके बाद हम क्या बात करेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे वन बाई थ्री। यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर वन बाई ट्वेल्व लिखा है, यहाँ पर वन बाई थ्री लिखा है। तो अगर वन बाई थ्री की वैल्यू आपको याद है तो इजीली आप क्या कर सकते हैं, वन बाई ट्वेल्व की वैल्यू जनरेट कर सकते हैं Percentage में। कैसे कर सकते हैं, वन बाई थ्री यहाँ पर लिखा हुआ है, हमें करना क्या होगा, यहाँ पर इसे हमें फोर से मल्टी, अ, क्या कर देना होगा, ये नीचे वाली वैल्यू को हमें क्या करना होगा, फोर से मल्टीप्लाई करना होगा। तो जैसे हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, अ, नहीं फोर से हमें क्या करना है, इसे डिवाइड कर देना है इस वाली वैल्यू को। जैसे हम डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई ट्वेल्व इसकी वैल्यू आ जाएगी। और जैसा कि आप सभी को पता है ये जब, अ, thirty three point three three percent को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, eight point three three percent आ जाएगी। उसके बाद हम क्या बात करेंगे, वन बाई थ्री की बात कर ली हमने, वन बाई ट्वेल्व की बात कर ली, वन बाई टेन की बात कर ली, वन बाई इलेवन की बात कर ली है। अब हम बात करेंगे वन बाई थर्टीन की। वन बाई थर्टीन की इसके आगे हम बात करेंगे। हाँ तो दोस्तों वन बाई थर्टीन की हम बात करेंगे। यहाँ पर हम लिखते हैं वन बाई थर्टीन, ये आपकी फ्रैक्शन में वैल्यू है। इसे जब कन्वर्ट करेंगे किसमें, इसे हम कन्वर्ट करेंगे Percentage में, तो ये हो जाएगा one by thirteen multiply by hundred. तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी Percentage में, ये हो जाएगा seven point six nine percent. ये क्या होता है, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं सेवन पॉइंट सेवन परसेंट या seven two nine by three percent. इन सभी वैल्यूओं को आपको क्या करना होगा, इसे अपने दिमाग में रखना होगा। आगे जितनी वैल्यू हम आपको बताएंगे, सिर्फ ये मेन मेन है, इन्हें आपको अपने दिमाग में रखना होगा। आगे की वैल्यू जैसे टू बाई थर्टीन किया जाता है तो इसी से इजीली जनरेट कर लिया जाएगा। मान लीजिए टू बाई इलेवन देता है तो हमें क्या करना है, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट में टू से मल्टीप्लाई कर लेना है, बस वैल्यू आपकी आ जाएगी, तो हो जाएगा fourteen point four, अ, वन फोर परसेंट आ जाएगी। तो इसी तरीके से हम बात करेंगे वन बाई फोर्टीन की। वन बाई फोर्टीन की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, तो ये आपकी वैल्यू हो जाएगी, जिसे हम क्या लिख सकते हैं, one by seven multiply by two, ऐसे लिखा जा सकता है। तो ये क्या हो जाएगा आपका वैल्यू वन बाई ये seven into multiply by two हो जाएगा। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, one by seven two one by two. One by two की वैल्यू हमने क्या बताया था आपको Percentage में, ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। और वन बाई सेवन की हमने क्या बताया था आपको, यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं वन बाई सेवन की वैल्यू हमने क्या बताया था आपको, वन बाई सेवन की वैल्यू बताया था यहाँ पर fourteen point two eight percent. और जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे इसे, ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। और जैसे हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, हमारी वैल्यू आ जाएगी आसानी से seven point one four percent. ये फिफ्टी परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड बाई टू परसेंट लिख सकते हैं। और जब हम फोर्टीन पॉइंट टू एट को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा fourteen, one thousand two four hundred twenty eight आ जाएगा। देखते हैं हम यहाँ पर जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो ये हो जाएगा one thousand four hundred twenty eight. और इजीली हम जब इसे टू से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर परसेंट लिखा हुआ था यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा seven point one four percent हमारी वैल्यू आ जाएगी। और इसी तरीके से भी लिख, लिखा जा सकता है seven is to one by seven percent. हाँ, तो इसके आगे बात करेंगे क्या, यहाँ पर अगर हम देखें ये हो जाएगा seven is to one by seven percent इसकी वैल्यू हो जाएगी। उसके बाद हम बात करेंगे, अगर यहाँ पर देखा जाए इसे हम टू बाई फोर्टीन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाई सेवन की वैल्यू आसानी से आ जाएगी, क्योंकि टू से जो है फोर्टीन जब कट जाएगा तो वन बाई सेवन, सेवन आ जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे वन बाई फिफ्टीन की। वन बाई फिफ्टीन की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगा हंड्रेड बाई फिफ्टीन। इसके बाद इसे और इजी करने पर क्या हो जाएगा, फिफ्टी बाई थ्री। और फिफ्टी बाई थ्री होने पर ये क्या हो जाएगा, नहीं ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो उसके बाद इसे और क्या लिखा जा सकता है, six is to two by three percent ये आपका हो जाएगा। जैसा कि आपको हमने बताया था वन बाई फिफ्टीन की वैल्यू क्या होती है, six to two by three होती है। उसके आगे हम बात करेंगे वन बाई सिक्सटीन लिखा हुआ है, तो वन बाई सिक्सटीन का क्या हो जाएगा, हंड्रेड से हम मल्टीप्लाई करेंगे वन बाई सिक्सटीन तो ये हो जाएगा हंड्रेड बाई सिक्सटीन परसेंट में चेंज करने के लिए इसे क्या किया जा सकता है, ये पच्चीस बाई चार हो जाएगा। उसके बाद इसे हम कैसे लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं फोर, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, six is to six point two five percent हो जाएगी। तो जैसा कि आप सभी को पता है, आज को, आज तक, आ, आज की वीडियो में आप सभी को इतनी ही टेबल बताई जाएगी। आगे के वीडियो में हम पूरी टेबल जो है कवर कर लेंगे। तो ये पार्ट चार में जो है आपकी पूरी टेबल कवर हो जाएगी। उसके बाद हम एक्सरसाइज पे बढ़ेंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप सभी को बताए जाएंगे। तो ये जो वैल्यू है आपको याद कर लेनी है, जिससे आपके सवाल आसानी से लगने शुरू हो जाएं। आज आपको वन बाई सिक्सटीन पर छोड़ के जा रहे हैं, आने वाली वीडियो में इसके बाद हम बताएंगे। और आपको करना क्या है, Study with tiwari ji channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, और साथ ही साथ क्या करना है आपको पिछले वाली सभी वीडियो, वीडियो और जो अपलोड की जा रही है वीडियो आप सभी को ध्यान से देखना है और हमारा सहयोग देना है। तब तक के लिए नमस्कार, कल मिलते हैं इसी टाइम फिर से। जय हिंद।